आज जो हम चर्चा करने वाले हैं तिन्चार विधाओं में यह थोड़ा सा लॉजिकल पॉइंट है नागरिक्ता ठीक है अक्सर चर्चा में रहता है अभी भी आसम में जो नागरिक्ता के कारण प्रकरण चल रहा था राजनीती करण यह सब चलता रहता है गया अभी पिछले साल संसोधन किया गया संविधान संसोधन जिसमें आने देशों के यानि कि जो मुसली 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 तो आज हम नागरिकता की चर्चा करेंगे और नागरिकता में सबसे important चीज़त दिमाग में ये रखो कि ये किस भाग में है समिधान के भाग 2 में ठीक है समिधान के भाग 2 में आपकी नागरिक्ता के उपंथ है clear अनुचेद कितने से पाँच से ग्यारा की छे से ग्यारा ठीक है अब दिखए इसके बाद इस अधियम में नागरिक्ता थ्याग करने के ठीक है वो भी उपन्द बताएग है कि कितने प्रकार से आपना गरिकता त्याग सकते है clear तो आपको पहरी जी दिमाग में रख रहा है भाग 2 में है अनुच्छेद 5 से 11 है ठीक है भाग 2 है और सुरी ये अनुच्छेद योगे और अधनियम आपका अनिस्सो पर्षपन है clear ठीक है पहले आप 5 पॉइंट लिखिए उसके बाद हम रिटेल करते है अब देखिए सबसे बड़ी चीछ यह है कि हमने जो नागरिकता कि पहले आपको मूल अधिकार बताएथे ठीक है तो मूल अधिकारों को मैंने क्या बताया था इस चीज़ को आपको दिमाग में रखना है तो पहली चीज़ तो जो आपका सबसे इंपोर्टेंट है वो है अनुछेत पंद्रा आइटिकल फिफ्टीन ठीक है आइटिकल सिस्टीन ठीक है फिफ्टीन में क्या है वन्स जाती लिंग नसल के अधार पर भेदभाव नहीं होगा ठीक है और सोला में क्या था आवसर की समानता है ना कि जो एमप्लॉई रोजगार दिया जाएगा इसमें किसी बेदी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा इसके लाबा आपका है अनुच्छेद 19 ठीक है सुतनरताओं का उलेख है क्लियर तो अनुच्छेद 19 बिलकुल नहीं मिलेगा विदेसियों को क्लियर और उसके बाद अनुच्छेद 29 और 30 क्लियर तो आपको यह याद रखना है कि यह कितने होगा है 5 यह 5 अनुच्छेद 19 मतलब कि यह 5 अनुच्छेद 15 जो मैंने बताया कि इसमें किसी भी ब्यक्ति के किसी भी ब्यक्ति से लिंग के आधार पर यहनि महिला है पुरुस है ठीक है यह ट्रांसजेंडर है नागरिक्ता के आधार पर इस छेद्र का है उस छेद्र का है जाती के आधार पर अमीर है गरीब है ठीक है यह नसल के आधार पर गोरी नसल का है कि काली नसल का है ठीक है इस आधार पर इन बिंदों के आधार पर कोई भेदभा नहीं होगा अनुच्छेद 16 आपका कहता है कि आवसर की समानता दी जाएगी जो government employee होते हैं ठीक है या कोई सरकारी रोजगार निकल रहा है तो उसमें सबको आवसर की समानता दी जाएगी किसी भी आधार पर भेदभावनी होगा आर अच्छान आपका उसका अपवाद है ठीक है? ठीक है? इस जीट को दिमाग में रखना है उसके बाद अनुचेद 19 में सोतंदरता है सतंदरता को लेख है ठीक है? छैप्रगार की सोतंदरता है ठीक है? आपको मैंने हरविंद केजडी वाले वाला एक उधारान भी बताया था ठीक है? इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपको दिमाग में रखना है 19.A. Freedom of expression अभिव्यक्त की सोतंदरता क्लियर? तो अभिव्यक्त की सोतंदरता ये प्रिस की सोतंदरता सब इसी में आती है ठीक है? तो ये दिमाग में रखना है और 29 और 30 29 में क्या था आपका? जो अलपसंख्यक्वर्ग है उसके हितों का सनच्षण का उलेख किया गया था ठीक है? और 30 में आपका था कि वो अपनी संस्थाओं का विकास कर सकते है खासाली पियादी के सनच्षण के लिए अपनी वो भासाओं का मतलब अपनी संस्कृती के विकास के लिए इनका सनच्षण कर सकते है क्लियर? सर्विदेजु का अनुशे सत्रा प्रात है हाँ नहीं, नहीं, नहीं अनुशे सत्रा नहीं चलिए ठीक है, तो आप पहले लिखेंगे भारती नागरिक्ता दिनियम 1905 के अनुशार ये नागरिक्ता दिनियम का जो ही 1955 है इसको दिमाग में रखेंगे कब आया नागरिक्ता दिनियम ठीक है, ये भी अपने अपने प्रमों के प्रशनों में आता है ठीक है, तो भारती नागरिक्ता दिनियम 1955 के अनुशार निम्न में से किसी एक आधार पर निम्न में से जो मैं लिखाऊंगा निम्न में से किसी एक आधार पर नागरिक्ता प्राप्त की जा सकती है ठीक है तो पहली चीज इसका पहला अधार क्या है जन्मसे लिखेंगे बाइबर्थ या जन्मसे ठीक है तो जन्मसे नागरिकता का उलेख इसमें सीधी सीधी बात यह है कि यदि कोई यहां जन्म ले रहा है इस्पेसलिए उस समय उसमें क्या उलेख किया गया था कि एक जुलाई 1947 ठीक है और 1950 एक जुलाई 1947 के बाद यदि कोई भारत में जन्म लिया है ठीक है और उसके भारती नागरिक है ठीक है मा या बाप दोनों में से कोई एक ठीक है तो उसको जन्मसे भारत का नागरिक मना जाएगा हम लोगों को नागरिकता जो मिलती है वो किस अधार में मिलती है क्योंकि हमारे माबाप भारत में भारत के नागरिक हैं है ना क्लियर या फिर वन्स पर वो चली आ रही है वन्स परंपरा है ना तो हमें वन्स परंपरा तो आरा मिल रही है उस समय जब यह सबसे पहला पॉइंट यह था कि एक जुलाई जिसका जन्म प्रत्यक प्यक्ति जिसका जन्म समिधान लागु होने अर्थाद कभ वो समिधान लागु भारती समिधान को अपनाया कब कहा था मैंने आपको पहले यह बताया था ना कि जब दो डिफरेंस भारती समिधान को अपनाना और भारती समिधान को लागु होना बताया था कि नहीं भारती समिधान को एडॉप्ट करना ठीक है ना एडॉप्ट करने बताया था ना 26 नवंबर 1949 it was the date when the constitution was adopted ठीक है अपनाया गया clear बताया था कि भी बताया था so unconscious थे है न तो ये 26 नवंबर 1940 को अपनाया गया और लागू हुआ 26 नवंबर 1950 को बहुत माइन्यूट चीज है ठीक है लेकिन आपका नवंबर काटने के लिए परियाप्त ठीक है आपको बिल्कुल याद रहेगा मैंने कहता कि याद नहीं रहेगा लेकिन उस समय पे बूलेगा इसलिए बता रहा हूँ संभिधान का लागू होना और संभिधान का अपनाया जाना तीजाद टू डिफरेंट डेट्स ठीक है ना दिमाग में रखेंगे ठीक है तू लिखेंगे प्रत्यग है जिसका जन्म समय लागू होने अरथा 26 जनवरी 1950 को 26 जनवरी 1950 को या उसके पस्चाद भारत में हुआ हो या उसके पस्चाथ भारत में हुआ हो या उसके पस्चाथ भारत में हुआ हो तथा तथा एक जुलाई उन्निस सो सेटालिस फ्रेसे लिखेंगे जिनोंने नहीं लिखा है प्रिदेग व्यक्ति जिसका जन्म समिधान लागू होने अर्थाथ 26 जन्मरी 1950 को या उसके पस्चाथ 26 जन्मरी को भी या उसके पस्चाथ भी ठीक है? ये भी दिमाद पर रखेंगे उसके पस्चाथ तथा एक जुलाई 1947 से पूर्व एक जुलाई 1947 से पूर्व जन्मा ब्यक्ति भी अपने माता पिता की अपने माता पिता की राश्ट्रियता से भारत का नागरिक होगा इसका मतलब ये हुआ कि एक जुलाई 1947 के बाद जो लोग जन्म हुए जिनका जन्म हुआ है ना जिनका ठीक है एक जुलाई 1947 पहली देट तो आपको ये याद रखनी कि 26 जन्मर 1950 को या उसके बाद जन्म लिया कोई भी व्यक्ति भारत का नागरिक होगा ठीक है ये तो पहला पॉइंट उसके बाद जो दूसरा पॉइंट आ रहा है इस पे कि एक जुलाई 1947 के पूर्वेरी कोई भारत में जन्म है तो अपने मारता पिता की राश्ट्रीता के अधार पर नागरिक होगा ठीक है इस चीट को दिमाग में रखेंगे बस सिंपा सा यानि कि पहला जो आपको मैंने बताया कि भारत में राश्ट्रीता का पहला चीज़ ये है आपका जन्म से ठीक है या बाए बर्द ठीक है चलिए दूसरा लिखेंगे वज परांपरा दौरा नागरिकता वज परांपरा दूरा नागरिकता तीक है इसमें इसमें सीधी सीधी बात ये है 26 जन्मरी उनीसको ठीक है ये दी कोई ब्रती भारत में जन्म ने रहा है ठीक है लेकिन इसको 1992 तक सीमित किया गया थ्यान रखेंगे तो ये याद रखेगे कि 26 सिर्वर उनिसे 50 के को या उसके बाद कोई विक्ति भारत के बाहर भी जन्म ले रहा है तो वो नागरिक माना जाएगा यदि उसके पिता भारत के नागरिक हो तो ठीक ना है यहां इसमें भारत में क्या होता है प verify चलती ऑष पित्र सब्तात्मक्रों चलता है ना समझ रहे हैं इसलिए वनज का नाम जहां रहारा है मतलब इन जाटा है समान ले अपने अपनी भासा में समझे यविसी का लाइना जाता है तो किससे पिता से ठीकिना पैस्तखbn समाच जिस को वोलते आप मालिक पिता को माना जाता है पिस्था मतलब के आपको यदश करता है तो फिता के लाम यह जोड़ना जίसे आप के जितने आप नाज करतार जाए कि टने बने हुए है वह और सरनेम पें medicine form भी बने हुए तो समय मेल सरनेंपे बने हुए ठीक है क्लियर ओके चलिए लिखेंगे वंस परपर दोहरा ना गिरिता आपने लिखा भारत के बाहर अन्य देश में भारत के बाहर अन्य देश में 26 जन्मरी 1950 26 जन्मरी 1950 को क्या लिखार ने उसको को के कर लिजे 1950 के पस्चाँ जन्म लेने वाला ब्यक्ति 1950 के पस्चाँ जन्म लेने वाला ब्यक्ति भारत का नागरीक माना जाएगा भारत का नागरीक माना जाएगा यदि उसके जन्म के समय यदि उसके जन्म के समय अब देखिए यहाँ पर जो भी आप आओ रहे थे ना कि माता और पिता की छेज़या रही थी पहले क्या था 1902 ने तक जो आपका नागरीक्ता अधनियम था कौनसा 1955 वाला ठीक है 1955 वाले अधनियम में जो यह वंस परंपरा द्वारा नागरीक्ता का प्रावथान था ना इसमें सिर्फ पिता को प्रात्मिक्ता दी गई थी क्लियर फिर नागरीक्ता संसोधन अधनियम 1902 ने आता है इसमें पिता के साथ माता को भी जोड़ दिया जाता है क्लियर तो वरतमान इस्तिती यह है कि माता और पिता दोनों को इंक्लूड किया गया है ठीक है लेकिन जो 1902 तक किसे दी थी वो क्या थी पिता बस था ठीक है कि यदि आपके पिता भारत के नागरीक है तो आपको नागरीक्ता दी जा सकती है भले ही आपका जन्म अधर कंट्रीज बे हुआ क्लियर लेकिन नागरीक्ता संसोतन अधिनियम ठीक है ना सिट जन्सिप अमेंडमेंड एक 1992 के द्वारा इसमें मदर को भी इंक्लूड कर दिया गया पॉइंट क्लियर है ना आपका ठीक है जन्म से और उसके बाद वन्स परम्परा द्वारा क्लियर तो इसमें लिखेंगे आपने लिखा आपने की उसके जन्म के समय उसके माता पिता यदि उसके जन्म के समय उसके माता पिता में से कोई भारत का नागरी खो ठीक है तो ये हम बरतमाल इसे ती लिख रहे हैं यदि उसके जन्म के समय उसके माता पिता मेंसे कोई भारत का नागरी हो ठीक है दोनों चीज़े क्लियर ना जन्मेंसे कैसे होती है वरंपन्स परंपरद्वारा माता पिता कब तक थे 1922 तक टीक है लिखना है तो लिख कोईष्टक में थोड़ा सा एक लाइन ससर्ण लिखेंगी थे स्टार पॉंट जैसे बनां क्या आप लेखते हो महbasish्ट में माता की नगर电च की नगरे़गता the माता की नागरिक्ता के आधार पर नागरिक्ता का प्रावधान नागरिक्ता संसोधन अधनियम 1902 के द्वारा किया गया माता की नागरिक्ता के आधार पर नागरिक्ता का प्रावधान नागरिक्ता संसोधन अधनियम 1905 के द्वारा किया गया मतलब जो मदर को इंक्लूड किया गया along with your father that you are the you can be the citizen of India ठीक है however you take birth or you have a birth in any other countries out of India ठीक है तो आप किसी भी देश में लियो जाना लेकिन एदि आपके माता और पिता भारत के नागरिक्ता तो यू सेल अग भी the citizen of India ठीक है okay चलेंगे आगला रिखेंगे देशी करन द्वारा नागरिक्ता जाप जेशी करनेSt चलिए लिखे इने इसमें एक लाइन ही लिखना है भारत सरकार के देशी करण प्रमाणपत्र प्राप्त कर. प्राप्त कर भारत की नागरिकता प्राप्त की जा सकती ठीक है अब देखिए देशी करण क्या है एक्चली देशी करण ऐसा होता है जैसे यदि हम माली जे कनेडा में जा रहे हैं तो जो वहां उनके सिट्जन्स सिप के रूल्स होंगे उनको फॉलो कर रहे हैं मतलब देशी करण प्राक्रती करण यानि कि रहते रहते नागरिकता प्राप्त कर लेना ठीक है क्लियर तो इसके दो तीन सिट पॉइंट होते हैं जैसे हम कहीं जी भी देश में जाते हैं इसके अधार पर ज्यादा तर नागरिकता है मिलती है माली जी कोई भारत में आया ठीक हो जो है कि तेस ही तो समाज इद में काम कर रहे हैं होता आuli अब देखिये जी वो कुछिदी श्यूनिया काम करता है श्यून्ध करतNice के चरित्र उत्तं हो चरित्र उत्त्त्ह मतलब उसके खिलाब को रह रहा है 15 वर्स मतलब 10 वर्स से काम कर रहा है कांटीनियू ठीक है और वो आवेदन करता है भारत की नागरिक्ता के लिए अब इसमें जो मुख रोल ये है कि वह कम से कम 14 वर्स ठीक है ये सरकार अलग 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 हला की रिफरेंस करती रहती है तो जो वर्तमान में ये है कि 14 वर्स तक वो भारत में रहा हो ठीक है और आब वो आवेदन दे रहा है लेकिन आवेदन देने के पहले 11 माह वो कांटीनियू भारत में रहे समझ रहे है ये भले वी देश का है तो अपने देश ना चाहे तब वो आवेदन दे सकता है नागरिक बनने के लिए भारत का ठीक है प्लियर फिर सरकार उसको नागरिकता का प्रमाण पत्र देगी तो ये है देशी करण यानि कि रहते रहते आप वहां के नागरिक हो जाए वहां के बस इंदे हो जाए जैसे ये मान लिजे कि आप यहां के हैं आप चंतिजगर में जाके बस जाते है ठीक है तो पहले आपका प्रोविजनल डोमेसाइल सर्टिफिकर बनता है ठीक है मतलब कि पर्वनें इंटरेसिटेंट रलग होते हैं जैसे आपका क्या मिलता है अस्थाई निवास एक होता है टंप्रेरी जो प्रोविजनल बोलते हैं उसको तो यह आप वहां जाएंगे पांच साल रहेंगे तो पहले प्रोविजनल बनाते हैं फिर उसके बाद यह देखेंगे कि दस साल से ज्यादा दर लोगों के दि फादर कहीं दूसरे स्टेट में जॉब करते हैं दस-पंद्रा साल से कर रहे हैं तो फिर वहां की उनको सेटिपिकट मिल जाता है क्लियर वहां की नागरिक्ता मिल जाती उस छेत्र की लेकिन ये ध्यान रखेंगे कि दो आप एपिक कार्ड नहीं वरवा सकते वोटर कार्ड दो निवास परमानपत्र भी आपके पास नहीं होने चाहिए इस इल्लीगल तो देसी करणा को समझ में आया कि रहते रहते प्रात करना है इसके प्रावधान अलग-अलग होते रहते हैं ये भी मैं बता दूँ ठीक है क्लियर क्योंकि एक सरकार सुरू में 14 वर्स लेके चल रही थी बीच में 11 वर्स हुआ है अब 7 वर्स हुआ है ठीक है तो ये अलग-अलग प्रावधान है लेकिन आपको दिमाग में रखना है देसी करण दौरा नागरिक्ता प्रावधान जब यदि कोई आवेधान दे रहा है तो उसको कम से कम 11 मात पूर्व भारत में रहना चाहिए 11 मात पूर्व से ये होता है जैसे आपका पासपोर्ड का वेरिफिकेशन होता है तो पासपोर्ड के वेरिफिकेशन में क्या चीज़े होती है कि यदि आपको वेरिफिकेशन के तोरा ने ये पाया गया कि ये भारत मतलब कि कही दूसरी जगा रह रहा है आपका वेरिफिकेशन हो रहा है दी और टंप्रेरी एड्रेस में आप नहीं पाई जाते हैं तो फाइल क्लोज कर दी जाएगी क्लियर टंप्रेरी एड्रेस में आप कम से कम 6 महीने रहने हो यह रहे हो कई लोग अप्सर आप लोगों निए पासपोर्ट बनवाया होगा तो जो बाहर चले आते हैं व उनको सबसे यही होता है आए दिन यही समस्य होती है कि वह तमप्रेरी एड्रेस में आपको 6 महीने कम से कम रहना चाहिए तरथो आपकर टंप्रेरी को यह आता है क्लियर तो यह सारी चीज़े होती है तो आपको देशी करण से नागरिक्ता का मतलब यह है कि आप वहाँ पे रहिए कुछ दिन कुझारिए उसके बाद तिर आपको देशी करण द्वारा रहें के 10 साल 11 साल रहें उसके बाद आवेदन देजें आवेदन देने के 11 माह पूरु पंजी करण द्वारा नागरिक्ता पंजी करण द्वारा नागरिक्ता ठीक है निमने लिखित वर्गों में आने वाले लोग पंजी करण के द्वारा नागरिक्ता प्राप्त कर सकते हैं पंजी करण समस्ते हैं कितने लोगों को पंजी करण नहीं पता सुद्ध हिंदी इस सब्द का आर्थ बता दीजे मुझे पंजी करण कितनों को नहीं पता है सबको पता है मतलब अच्छा कितनों को पता है ये बता दे चलो कितने लोग सहमें थे कि रेश्टेशन होता है पंजी करण का मतलब रेश्टेशन होता है अरे होता है तो बताओ या होता है होता है नहें लिखा होगा न उपस्थित पंजी लिखा रहता है जो आपका attendance register होता है ठीक है अब आज माली जेंगरी जेव लेकर उपस्थित पंजी लिखा रहता था है ना तो पंजी यहने होता है register पंजी करण यहने होता है registration ठीक है अब registration का मतलब यह है समझ में आ रहा है कि मतलब कागजी करवाई clear लिखा पढ़ी के द्वारा आप नाग करों अकर्इटा मिल रही है ठीक है तूँ वह होता है पंजी करण लिखेंगे इसके जो मैंने बख बताया आपको पहला लिखेंगे रिश्ट्रेशन हिंदी में लिख लेना अच्छा लेगा क्या आपको पंजीकरण लिखोगे चलो लिखो पंजीकरण ठीक है चलिए लिखेंगे पंजीकरण द्वारा भारत का मूल ब्यक्ति भारत का मूल ब्यक्ति जो नागरिक्ता प्राप्ति का आवेदन देने से भारत का मूल ब्यक्ति या भारती मूल का ब्यक्ति जो नागरिक्ता प्राप्ति का आवेदन देने से ठीक पूर्व सात वर्स भारत में रह चुका हो म। दूसरा इसी में लिकाएं के वी नम्बर करके नीचे लाएं लिकीजेगा टैस करके वे भारती जो अविभाज भारत से बाहर वे भारती जो अविभाज भारत से बाहर अविभाज भारत से मतलब यह है कि विभाजित होने से पहले का भारत इसमें पाकिस्तान को किया गया अविभाज भारत से बाहर किसी देश में निवास कर रहे हूँ तो इसमें पाकिस्तान तो गट गया ना अपने आप क्योंकि वो अविभाज भारत का हिस्सा हो गया ठीक है तो अभिभाज भारत के नहीं अभिभाज भारत से बाहर ये दिक ही निवास कर रहे हूँ ठीक है चलिए दूसरा लिखेंगे वेस्त्रियां जो भारतियों से विवाह कर चुकी है ठीक है भारती नागरिकों के नाबालिक बच्चे भारती नागरिकों के नाबालिक वेस्त्रियां जो भारतियों से विवाह कर चुकी है पहले वाला पॉइंट है उसके बाद है भारती नागरिकों के नाबालिक बच्चे ठीक है राश्ट मंडल देशों के नागरिक जो भारत में रहते हूं या भारत में सरकारी नोगरी करते हूं ठीक है अब सबसे नीचे लाइन लिखेंगे जैसे conclusion टाइब के लिखते हैं भारत में सरकारी नोगरी करते हूं आवेदन देकर नीचे लिखेंगे सबसे अब ये लाइन आवेदन देकर भारत की नागरिक्ता प्राप्त कर सकते हैं आवेधन देकर भारत की नागरिक्ता प्राप्त कर सकते हैं बिना नागरिक्ता के भारत में बिना नागरिक्ता के तुम दूसरे राज्य के में झा सकते हो और तह दूर की जीज़ आपके ऐसे ब्यापम का नोटिफिकेसन आता है तो पहले देखते हैं माद्य प्रदेश का नागरी खो अब तो यहां MP वाले बहुत उदार हो गए हैं वो नेपाल वालों को भी देखते हैं ठीक है नेपाल का नागरी खो क्लियर नहीं दे सकते हैं डो मेसाहिल होता है यहां रिस्ट्रिक्शन्स नहीं है ज्यदा तर राज्यों में सिर्क 10% आउर् राष्ट्रमेंडल देश का गठन कभ हुआ है यह बताऊ है इंदी में की ओए इंगली से क्या ओलन देश को कॉमन विर्थ हैं किदने लोग नागरी खेसके कि इसे मतलब किदने देस नागरी है कि आप इस धीए कमन विर्थ मैं बता रहा हूं चलियो इस दिबाग लगान ब ठीक है, बिटिस के जो गुलाम रहे जादा तरदेश वो राष्ट मंडल के सदस्य हैं, बरतमान में इसकी जो सदस्य संख्या है वो है चौमन, क्लियर, मैंने जब आपको समिधान सभा की सदस्यता बता, मतलब समिधान सभा की कारे बताए थे, उसमें एक पॉइंट लिखाया था, कि राष्ट मंडल की सदस्यता ग्रहन करना भी इसका प्रमुक कार्य था, और इसने जो भारत ने सदस्यता ग्रहन की थी, वो निस्सो उन्चास में की थी, अमेरिका गुलाम नहीं था, ठीक है, अमेरिका में जाएंगे तो फिर अमेरिका के ग्रहयुत में जाना पड़ जब इंग्लेंड की करांती सुरू हुई थी ठीक है 1620 के असपास तो अमेरिका एक ऐसा था पूरा जंगल था ठीक है पूरी दरे से जंगल वहां के आज भी जो मूल नागरिक है वो रेड इंडियन कहलाते हैं जानते हैं अबोरिजेंस रेड इंडियन है ना जो मतलब की बिल ध्यक्स हाँ यही ठीक है तो यह चीज यह थी कि जो एक्शली हुआ कई था कि जो यहां के अपरादी वर्त थे कहां के बृतेन के और प्रिस टेरिटरी के ग्लिएर या फिर जिनको देस निकाला कर दिया जाता था या फिर जो बृते में सब से ज़्यादा अपराद करते थ सबसे जाद देसों के नागरी वहाँ चले जाएंगे एक गली में चले जाएंगे तो को हुभी टीक वह अलग अलग दिशों के हैं क्लियर इसलिए वह सोतंतर विचारों को भी धनी है वो किसी एक परंपरा को फालो नहीं करते इसलिए वहां सबसे पहले संविधान बना इसलिए वहां पर पहले डेमोकरसी आई सबसे पहले संविधान कहां बना किस देश में अमेरिका में ठीक है न प्रस्तावना भी मैंने बताया था ना कि अमेरिका में ही सबसे पहले सुरू हुई थी क्लियर तो यह सारी चीज़े हैं उस पर अपने जाते हैं कॉमन विल्थ को दिमाग पर रखेगा उनिस सो उन्चास में बाला फॉर अगला बिंदू आप लिख रहे थे तो आपको तीन चीज़े क्लियर हैं पहला वंस परमपरा द्वारा जन्म से और बंजी करण द्वारा ठीक है और देसी करण भी हो गया ना चली अगला लिखेंगे भूमी विस्तार द्वारा भारत की न्यागरिक्ता प्रात करने का जो ये पाच्वा तरीका है वो है भूमी विस्तार द्वारा यदि किसी नए भूभाग को भारत में सामिल किया जाता है यदि किसी नए भूभाग को भारत में सामिल किया जाता है भारत की नागरिक्ता प्रात हो जाती है ठीक है ये चीज तो आपको समझ में आ रही होगी ना किने समझ में आ रही है जैसे मालीजे गोभा एक समय पर पुर्दगालियों के कबजे में था ठीक है पांडिशेरी फ्रांसेसियों के कबजे में था था ना क्लियर तो जब भारत में मतलब भारत में मिल गया तो गोबा के नागरी भारत के नागरी खो गए ठीक है सिक्किम को मिलाया गया भारत में तो सिक्किम के नागरी भारत के नागरी खो गए मतलब हम छेत्र विस्तार कर रहे हैं सीधी सीधी बात यह समझ यह कि भविश्य में को इसको क्या बोल सकते हैं छेत्र विस्तवार द्वारा भारत के नागरिक समझ रहें बस ऐसे ही चलिए अगला पांड डालेंगे नागरिक्ता की समाथ्थी नागरिक्ता की समाथ्थी अब सीथिए समझेंगे नागरिक्ता है की समाथ्थी नागरिकता त्याग कर रहे हैं, clear, स्वता ही ही आप नागरिकता कर त्याग कर दे कि नहीं, I am going to be the citizen of any other country, ठीक है, because I am renunciating my citizenship, ठीक है ना, आपने त्याग कर दिया, clear, या फिर देश, भारत, आपको नागरिक मानने से मना कर दे, या नागरिकता आपकी छीन ले, ठीक है, पिर, इसको देश निकाला बोल सकते हैं आप, ठीक है ना, clear, यह तीन पॉइंट है, पहली तो आप त्याग दो, ठीक है, दूसरा आप छीन ले, और तीसरा आप जाके, खुद दूसरे देश में, निवास करने लगें, ठीक है, तो यह तीनों पॉइंट आपको दिमार्ग में आ गए होंगे, जो आपका नागरिकता लेने का प्रावधान था, वो क्या था, पहला, जन्म से, ठीक है, दूसरा क्या था, वन्स परंपरा से, तीसरा क्या था, देशी करन, या प्राकृतिक नागरिकता, ठीक है, उसके बाद चौथा क्या था, पंजी करन, ठीक है, और पाँचवा आपका था, भूम विस्तार या छेत्र विस्तार, क्लियर, पाँच पॉइंट, नागरिकता त्यागने के लिए, तीन पॉइंट, त्याग दीजिए, छेन ले, या आप, स्वता है किसी देश के नागरिक बन जाईए, ठीक है, ओके, चलिए, तो लिखेंगे, नागरिकता के समाप्ति, नागरिकता खोने के तीन प्रमुख कारण, स्वैचिक त्याग, स्वैचिक त्याग, स्वैचिक त्याग, स्वैचिक बन जाईग लिखते है ना, स्वैच्छिक त्याग चीए बरखास्तगी यहीं सस्पेंसन डिसको बुलते हैं एवं वंचित करना है स्वैच्छिक त्याग बरखास्तगी एवं वंचित करना है ठीए चलिए इनको डिटेल करवाऊं कि समझ में आ रहा है ठीक है न विगाज वन डे प्रस्पेक्टिव में डिटेल लिखना कोई मुझे नहीं पॉइंट समझ में आ रहा है ठीक है आपको समझ में आ गया these are the points ठीक है दिमाग में आपके यह होना चाहिए कि भारत में आगरिकत्ता खोने के यह तीन बिन्दो है यह जरूर अटे होने चाहिए ठीक है न owकरिकता परात करने के यह 5 बिन्दो है यह Clear होने चाहिए नागरिकता सनसोधन के अधनियं है 1905 में 1922 माता को ये बहुत hard question हो गया ठीक है इसके बाद आपा जाई ये महत्पूर्ण अनुछे जो नागरीता संबन दी थे ठीक है वंचित करने जब तेज वंचित करने थे ठीक है हाँ वंचित करने से मतलब ये जैसे मैंने आपको बर्षखास्त की बिता है न आपके नागरीता हटा दी गई ठीक उसके बाद ये है कि आप खुद ही जाके दूसरी जगे से ले रहे है ठीक है और तीसे ही क्या थी कि आप खुद ही छोड़ दे रहे है ठीक है तो ये चीज़े है मतलब वो थोड़ा क्लिस्ट वर दे हैं हिंडी के ठीक है तो आपको नागरीता लेनी ही पड़ती है जैसे सानिया मिर्जा की टेनिस स्टार जो थी उनकी साथ ही हुई थी ठीक है लेकिल वो सिट्जन कहां की हो गई पाकिस्तान के लेकिल उखेली धर सही रही है अब तो साथ मैंचेसम के साथ कम हो रहे है यह हो ही नहीं रहे ठीक है लेकिन वो नागरीत कहां की हो गई वहां की ठीक है आपको जादा डीटेल हो तो एक बार आप सच कर लीजेगा ठीक है क्लियर रहेगा पीर चलिए इसमें बात मात्पुर अनुछेदों में लिख लेंगे पहला जो आपका पंजी करण द्वारा नागरीता का प्रावधान है वो अनुछेद छै में लिख लेंगे अनुछेद छै अनुछेद छै ठीक है सिदे सिदे लिख लो इसमें एक लाएन पंजी करण द्वारा नागरीता पंजी करण द्वारा नागरीता मेंस रेस्टेसन ठीक है ना सिट्जन सी पार रेस्टेसन इसमें जो सबसे इंपोर्टेंट है वो लिखेंगे आप अनुछेद छै में ठीक है कोई ब्यक्ति यादि किसी अने देश की नागरीता गराण कर लेता है कोई ब्यक्ति अनुछेद नौ में कोई ब्यक्ति यादि किसी अने देश की नागरीता गराण कर लेता है तो वह भारत का नागरीत नहीं माना जाएगा अनुछेद नौ है ये ठीक है यदि कोई ब्यक्ति किसी अने देश की नागरीता गराण कर लेगा तो वह भारत का नागरीत नहीं माना जाएगा ठीक है ये इंपोर्टेंट है ठीक है क्लियर की नागरीता का वो त्याग कर दे रहा है ठीक है या फिर हला कि इसमें त्याग जैसा नहीं है वो आटोमेंटिक अपने आप खतम हो जाती सिट जैसिप आपकी क्लियर जैसे आपको पता होने जाएगी जो अच्छे कुमार है वो भारत का नागरीक है कि नहीं है ठीक है तो इस तरह या आप कहीं की भी जाके सिट जैसिप ले लीजिए ठीक है चलिए अगला लिखेंगे अनुछे 10 प्रत्येक बेक्ति जो भारत का नागरीक है या समझा जाता है प्रत्येक बेक्ति जो भारत का नागरीक है या समझा जाता है यदि संसद उसके लिए किसी विधान का निर्मान करे ठीक है और इसमें समसे इंपोर्टन जो आपको दिमाग में रखना है वो है आपका अनुछेद 11 सीधा सीधा अनुछेद 11 में ये उलेख है कि संसद नागरिक्ता से संबंधित कोई भी कानून बना सकती है यानि कि संबिधान में अधिकार दिया गया है संसद को नागरिक्ता के प्रावधान बनाने बिगाड़ने जो भी चीज़ों का अधिकार ठीक है ना सीधे सीधे समझेए संसोधन क्लियर लिख लेंगे अनुछेद 11 ठीक है अनुछेद 11 में लिखेंगे नागरिक्ता से संबंधित विश्यों पर संसद कानून बना सकती है नागरिक्ता से संबंधित विश्यों पर संसद कानून बना सकती है ठीक है ओके क्लियर और जो नागरिता संसोधन चार-पांच पार हुआ है ठीक है अभी पिछले साल भी हुआ है जो एनर्सी के लिए नागरिता संसोधन कानून ही बनाया गया था ठीक है तो इसको दिमांट में रखेंगे थोड़े से पॉइंट आएंगे तो एनर्सी वगेरा देख लीज एनर्सी ये करेंट फेर में खूप था ना एनर्सी और क्या बोला मैं एक सब्सक्राइब और इसके बारे में हो सकेगा तो एक आथ आर्टिकल आप पढ़ लीजिएगा हिंदी में कहीं भी मिल जाएं ठीक है पहले तो फूल फॉर्म पता करना उसके बाद क्योंकि इससे मैं बता रहा हूं क्या होगा आपके ये करेंट प्लस जो भी पुरानी चीज़े क्लियर हो ज इसके बारे में होता ठीक है यह किस विशे से संबन्दीत है ठीक है मुझे ध्याने के साथ ये पछला हूं वो NCR की बात कर रहे हो, NCR दिल्ली का छेतर है वो, मैं NRC की बात कर रहा हूँ, ठीक है, दिल्ली NCR का छेतर हो अलग है, ठीक है, नेश्टर केपटल वीजन, क्लियर, तो इसको सच की जिएगा, इंपोर्टेंट आप के लिए, ठीक है, थोड़ा सा आउट आप दे बॉक्स लगाता हूँ, मैं फिर आपको घ्ला समय, ठीक है, ठीक है, तो आपका 9 हो गया, 9 में दिमाग में यह याद रखना है कि आपको, नागरिक तक इस से, किसी दूसरे देश के नागरिक बनने से हट रही है, और इसके बाद यह ग्यारा है, आपको याद रखना है, नागरिक त सत्या करने के तीन प्रावधान है अनुछे 5 से 11 तक इसका उलेख है 1955 नागरिक्ता अधनियम है ठीक है संसोधन बाद में होते रहे हैं ठीक है चार पांच संसोधन हुए है ठीक है 1986 में 2005 में हुआ है 1902 में हुआ है क्लियर अभी आपका 2020 वाला था क्यों निस था ठीक है इसको भी दिमाग में रखेंगे तो यह सारी चीजें आपको नागरिक्ता से संबंदित दिमाग में अच्छे से रखनी है क्लियर करेंट फिर आपका ठीक चल रहा है ना कितना हो कितनी क्लास होगी करेंट की दो क्लास कितने महीने को गया इसमें ठीक है जो भी आप पढ़ रहे हैं ठीक है मैं गोसस करूँगा कि आज या कल साम तक टेलीग्राम ग्रूप जो भी लोग हैं तो वो जोईन कर लेंगे ठीक है अपने वो बुक डाउनलोड की देखी मैंने ग्रूप में डलवाई थी भारती संविधान 2011 वी वाली ठीक है एंसे आरटी हिंदी में ठीक है देख लीजिएगा पहले उस बुक को आपको यदि ठीक लगे तो आप परचीस किजिएगा ठीक है नतर जाकर खरीदिएगा संविधान के लिए वो बुक बहुत ठीक है मैं कुछ अलग आपको टेलिग्राम ग्रूप में डाल दूंगा कल तक पीडियाफ ठीक है तो आप उसको देख लीजिएगा रिवीजन ही होगा हां क्या यूट्यूब में पता है प्रॉब्लम नहीं है डाल सकते हैं लेकिन तीन घंटे की क्लास होगी ठीक है और सब से बड़ी चीजिए होगी कि बहुत लंब हो जाता है मेरे पास सामय कम रहता है आप लोग खुदी सीडियो मेरे देखते हो को समझ में आता होगा ठीक है तो इसलिए थोड़ा सा समझेंगे जैसा भी होगा यह आपको लगेगा मैं बता रहा हूँ आपका पेपर 21 से हो रहा पीडियाप तो पढ़ सकते हो ना बाद में आवार सुनके पीडियाप तो कर लोगे ठीक है तो अभी आप करेंट कराईए ठीक है नहीं होगा तो फिर मैं इसका अबजेक्टिव कुछ ने कुछ जुगाड़ा करता हूँ ठीक है तो आपका हो जाएगा करेंट अच्छे से एंपी की चीज़े हैं एंपी जरूर फोकस करिए मैं भी बता रहा हूँ एदि आपके पास अभी 6 दिन है न तो आप एंपी की कोई किताब उठा लीजिए एदि आपकी नोट्स हो तो एंपी उठाके रखिए करेंट में कमांड रखिए ठीक है समय पहले भी जा चुका है म मैं संसोद्ण आपका क्लियर कर दों तो संसोद्ण और और आपका ये कोशिज्ष करूँक्त है आपके परिच्षा के पहले हो जाल जा। मतलब जो important article है 100 ठीक है कम से कम वो आपको रट जाएं और संसोधन आपको रट जाएं ठीक है और तो अपन काइरंटी नू करेंगे फिर class तो चलती रहेगी लिकिन यह अनुछेद और संसोधन important जो आपके परिच्छक दिश्ट से हैं ठीक है तो यह हो जाएंगे होपसो की तीन से चार दिन में दोनों चीज़े हो जाएं ठीक है मतलब आपके परिच्छा के पहले मैं clear कर दूँगा अनुछेद और संसोधन class बढ़ा लेंगे किसी दिन एक आट-वेड़ घंटे कर लेंगे मालीजे समझता है एक घंटेर चलती है मेरी ठीक है 1926 में राष्ट मेंडल के पहले भी एक छोटा सा गडवंतन बना था ठीक है उसकी बात है लेकिन जो वफ़र टेकलिरेशन हो था उससे वास्तवी की स्थापना मानी जाती है 1926 ज्यादा तर किताबों में दिया हुआ है ठीक है लेकिन 1931 में जो वफ़र टेकलिरेशन हो था उससे इसकी स्थापना मानी जाती है मोल रूप से ठीक है परिच्छा में आया भी है ठीक है यूपी पीसे के एक्जाम के वफ़र टेकलिरेशन किसे संबंदी थे इस चीज को जो इसमें सब्सक्राइब पूछा जाता है कि भारत राष्टमिटल का नागरिक कब बना था ये दिमाग में रखिएगा कितने सदसे ये रखिएगा और सबसे बड़ी चीज है कि जो कंट्रमेटिसल रहत है ये मालदीव जो देश है ठीक है ये नागरिकता मतलब की राष् इसलिए आपका G20, G4, G5 ठीक है G7, G8 जो आपका चलता है ठीक है इसको दिमाग में रखिएगा आपका जो आपका सार्क हो गया ठीक है और इसके अलावा जो आपका ये संधाई कारप्रशन और इसको आप बोलते हो ओपेक हो ठीक है मुसलिम कंट्रीस के जो संगठन है इस इसको दिमाग में रखिएगा ठीक है इसलिए मैं बोड़ा हूँ मुसलिम कंट्रीस का संगठन क्या कौन सा है कि वो इसमें साथ 60 के आसपास मुसलिम देश है देख लीजाएगा एक बार मुझे तुर्द सा दिमाग से अट रहा है क्यों क्योंकि अभी भारत जो जमो कस्मि अगर्मेनिया में ठीक है वहां पर भी मुसलिम संगठन ने ही सको साइड करने के लिए बोला है ठीक है पाकिसान उसमें ज्यादा फेबर कर रहा है तो इसको जरू ध्यान रखिए गटो ठीक है यह एक्जाम के हिसाब से भी और आपके हिसाब से इंपोर्टन ओके झाल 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 झाल